अरुणाचल में हमारे कुछ युवा साथियों ने 3D printing technology का उपयोग करना शुरू किया है। Arunachal Pradesh के युवा साथी भी किसी से पीछे नहीं हैं। अरुणाचल में हमारे कुछ युवा साथियों ने 3D printing technology का उपयोग करना शुरू किया है। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो वन्य जीवों को सींगों और दांतों के लिए शिकार होने से बचाना चाहते हैं। Nabam Bapu और Likha Nana के नेतृत्व में ये टीम जानवरों के अलगअलग हिस्सों की 3D printing करती है। जानवरों के सींग हो, दांत हो, ये सब 3D printing से तैयार होते हैं। इससे फिर ड्रेस और टोपी जैसी चीजें बनाई जाती हैं। ये गजब का alternative है, जिसमें biodegradable material का उपयोग होता है। ऐसे अद्भुत प्रयासों की जितनी भी सराहना की जाए, कम है। मैं तो कहूँगा, अधिक से अधिक startups इस क्षेत्र में सामने आएं ताकि हमारे पशुओं की रक्षा हो सके और परंपरा भी चलती रहे। मेरे प्यारे देशवासियो, Arunachal Pradesh के युवा साथी भी किसी से पीछे नहीं हैं। अरुणाचल में हमारे कुछ युवा साथियों ने 3D printing technology का उपयोग करना शुरू किया है। जानते हैं क्यों? क्योंकि वो वन्य जीवों को सींगों और दांतों के लिए शिकार होने से बचाना चाहते हैं। Nabam Bapu और Likha Nana के नेतृत्व में ये टीम जानवरों के अलगअलग हिस्सों की 3D printing करती है। जानवरों के सींग हो, दांत हो, ये सब 3D printing से तैयार होते हैं। इससे फिर ड्रेस और टोपी जैसी चीजें बनाई जाती हैं। ये गजब का alternative है, जिसमें biodegradable material का उपयोग होता है। ऐसे अद्भुत प्रयासों की जितनी भी सराहना की जाए, कम है। मैं तो कहूँगा, अधिक से अधिक startups इस क्षेत्र में सामने आएं ताकि हमारे पशुओं की रक्षा हो सके और परंपरा भी चलती रहे।